दोस्तों आप जानेंगे मंडी में आज लीची का क्या बजा रहा आम का क्या बजा रहा कौन कौन सा हम है जाजार जी के बाद इनी से जानते हैं जी नमस्कार जी आजी बोलिए आम का केसर है दार से लेके ग्यारा बारा तेरह सो यह केसर है अजार बेकी है यह केसर है ग्यारा सुर्वेकी है यह केसर है तेरह सुर्वेकी है बड़ी वाली तेरह दशारी 1100 अपने पास आज केसर दशारी है लंगणा लंगणा जारा सुर्वे यह गुजराद लेची देड़ सुर्वे किलो यह खुर्वानी है यह जो है ड़ाई सुर्वे का डबा है ड़ाई किलो सुर्वे किलो इस ना किरी का आप हो साथ सुर्वे तो मुबाइल नंबर है 9540820921 शॉप नंबर 50 दोस्तों आप बात करेंगे चैरी का बजार रहा मंडी में उखला मंडी में जानते हैं कि पुराने व्यापारी है नीशे बात करते हैं जी नमस्कार जी चैरी करें जो है इस यह आधाकली वी चैरी है इसकर देड़ी सब्सक्राइब करते हैं कि अपने पास बाती है यह आड़ू है आड़ू है आड़ू है आड़ू यह सोर पगड़ा हादक लोगा अच्छा तो यहां लोग पाकेट बंदी माल रखते हैं में होल से लोग डिटेल दोनों का हमारे अच्छा अपने बास कीवी भी दिख रहा है भाई साब कीवी का क्या बजाता है कि वी जो है 500 पर इत्रे है कितने ताने में 30 पीस होता है इसमें 36 अच्छा अच्छा अच्छ सब्सक्राइब करना हो अपना दुकान का पता मोगाल नमबर देजिए शोग नमबर 50 मोगाल नमबर नाइट बन जेरो नहीं शोड़ी एट सिक्स त्री जिरो सेविन बन टू नाइन जेरो पुला शीग वैसा धन्यबाद कि दोस्तों आप बात करेंगे शिंदूरी का मंडी में आज का बजार चला शिंदूरी का हॉल्चेल में 30 रुपे कीलो का पेटी वजन क्या आए जी चाजा जी पेटी का वजन क्या आए जी दोस्तों पेटी का वजन रहा दस किलो दोस्तों अब बात करेंगे पपीते का आज जो मंडी में पपीते का बजार चला वो हॉल्चेल में 30-32 रुपे कीलो का बजार चला बढ़िया क्वाल्टी का दोस्तों आप बात करूंगा आम में शिंदूरी का जितना दिखने में खुबशूरत जो सिंदूरी का आज का बजार रहा वो मंडी का रहा बजार 900 रुपे का पेटी वजन दस किलो लगवग 95 रुपे किलो रुपे पढ़ती है यह माल पीछे जो माल है यह दक्षिन भारत से हमारे मंढ़ियों में उत्तर भारत के मंढ़ियों में आती है दक्ष भारत में केरल आंद प्रदेश कमिलाडू और करनाटक से माल आते हैं कभी भी आपको हॉल्चेल में आम की खड़ीदारी करना हो तो डैक्टली ओखला मंडी में ओखला मंडी में सौप नंबर 268 पे डैक्टली विजिट करें और यह जो भाइशाब दिख रहे हैं और यह दोस्तों यह थे आम चाहिए जिनसे आम का बजार जाना कभी भी आपको हॉल्चेल में बेहतर क्वाइल्टी के अगर आमकी तलास और सोखिन रखते हैं तो डैक्ली ओखला मंडी में सौप नंबर 268 पे आये और भाई साब से संपर कर सकते हैं ही दान्यवाल दोस्तों अब बात करेंगे पके केले की पके केले का बजार रहां जिसमें आ रहा है दस से बारा धरजन बढ़ियां कॉलती के माल दोस्तो आब बात करेंगे लीची का जो लीची का आज का मंडी का बजार रहा वो जी लीची का बजार रहा 90 से लेके 100 रुप्य किलो तक पेटी का बजन जो आ रहा है जी 15 किलो 10 किलो 18 किलो के जैसी क्वैल्टी वैसा माल पीछे ये मुझपरपुर बिहार से लीची आई हुई है साही लीची बढ़िया क्वैल्टी वाली किसी को भी संपर करना हो तो ओकला मंडी आएं और डैकली हॉल्चेल लीची की खड़िदारी कर सकते हैं दुकान नमबर कितना है भाई साब ये 252 नमबर ठेहा पर आएं और हॉल्चेल की खड़िदारी कर सकते हैं धन्यवाद जी दोस्तों अब बात करेंगे अंगूर जो नाशिक वाली अंगूर है इसका बजार चला मंडी में आज 500 रुप्य का कैड़िट दोस्तों लगे हाथ अब बात करेंगे अनार की अनार का जो बजार चला वो 1300 रुप्य का कैड़िट बढ़िया क्वाली वजन 10 किलो प्रीमियम क्वाली गुजरात और महरास्ट वाली और जो हलकी क्वाल्टी में है उसका बजार गया है 1000 रुप्य पे लगे हाथ आप भाईयों से निवेदन हैं हमारे चैनल को ज़्यदा ज़्यदा लाइक करें सब्सक्राइब करें सेर करें ताकि ऐसे मंडी से जुरा हुआ इन्फॉर्मेशन है वह आप लोगों को देता रहूं दोस्तों बात करेंगे पपीते का जो मंडी में आज होल्चेल का पपीते का बजार रहा वो दुकान नंबर 47 पे 10 रुपे कीलो से लेकर के 10 रुपे 12 रुपे 15 रुपे के बजार रहा कभी भी आपको हॉल्चेल में पपीते की खड़िदारी करना हो तो वह खला मंडी में ड्रेक्टलू सॉप नंबर 47 पे विजिट करें और हॉल्चेल पे खड़िदारी पपीते की कर सकते हैं आप भाईय जैदा चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें सेर करें धन्यवाद